हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम आप लोग के साथ शेयर करने जा रहे हैं chicken cheese bun की रेसिपी और ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बन करके तैयार होती है। तो चले इसे बनाना हम शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए और देखते हैं इसे हमें कैसे तैयार करना है। तो chicken cheese bun बनाने के लिए सबसे पहले हमें Dough को रेडी करना है। तो Dough को रेडी करने के लिए हमने यहाँ पे दो cup maida लिया है। हम इसमें ऐड करेंगे नमक वन टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग, चीनी one teaspoon, yeast two teaspoon add करेंगे और इसके बाद इन सारे इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम टू टेबल स्पून oil add करेंगे और इसके बाद यहाँ पे हाफ़ कप हम milk ऐड करेंगे। हमने नीम गरम लिया हुआ है और उसके बाद इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे जितने पानी की ज़रूरत है उतना पानी लेकर के Dough तैयार कर लेंगे और हमें सॉफ्ट Dough चाहिए तो उस हिसाब से हम पानी लेंगे। तो इसे हम गूंद लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए Dough रेडी है बिल्कुल आ, हमने बहुत ही सॉफ्ट Dough रेडी किया हुआ है। तो यहाँ पे ऊपर से हम oil जो है इस पर पोर करेंगे और अच्छी तरीके से इस पर अप्लाई कर लेंगे और इसे कवर करके तकरीबन एक घंटे के लिए हम रख देंगे रेस्ट के लिए ताकि ये जो है अच्छी तरीके से फूल जाए। यहाँ पे अब हम इसे कवर करके जो है साइड कर देते हैं और बढ़ते हैं चिकन बनाने की तरफ। चिकन को हमें पहले मैरिनेट करना है। तो यहाँ पे हमने लिया है 250 ग्राम boneless chicken. इसको हमने छोटे छोटे क्यूब्स में कट किया है। इसमें हम ऐड करेंगे three four teaspoon red chilli powder, half teaspoon नमक ऐड करेंगे। नमक जो है ना हमें अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है। हाफ टी स्पून काले मिर्च पाउडर, थ्री फोर टी स्पून ज़ीरा पाउडर और थ्री फोर टी स्पून यहाँ पे chicken masala ऐड करेंगे। टू टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और वन टेबल स्पून यहाँ पे हम vinegar ऐड करेंगे। Three four teaspoon paprika powder. Mix कर लेते हैं सारे मसाले को अच्छी तरीके से चिकन में। तो यहाँ पे देखिए मसाले जो है अच्छी तरीके से चिकन में मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम इसे कवर करके रख देते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए ताकि ये मैरिनेट हो जाए अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं चिकन को मैरिनेट किए हुए। तो यहाँ पे हमें चिकन को कुक करना है। तो हमने टू से थ्री टेबल स्पून जो है oil लिया है, इसे हमने हीट कर लिया है। वन फोर टी स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, वन टी स्पून चॉप जो है लहसुन ऐड करेंगे। इसे हम जो है कुछ सेकंड के लिए सौटे कर लेते हैं ताकि oil में इसका फ्लेवर रिलीज़ हो जाए। तो यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे वन medium size की प्याज, इसको फाइनली चॉप कर लिया ऑमलेट कट, इसे भून लेते हैं लाइट पिंक होने तक। तो ये प्याज यहाँ जो है लाइट पिंक हो चुकी है। अब हम यहाँ पे मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करेंगे। इसे चार से पाँच मिनट हमें जो है अच्छे तरीके से भून लेना है मीडियम टू हाई फ्लेम पर।
जब तक कि चिकन का कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पे चिकन जो है हमने भून लिया तीन से चार मिनट। तो अब हम यहाँ पे one and half table spoon maida add करेंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं चिकन में अच्छे तरीके से। इसको मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे वन cup milk. मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छे तरीके से milk में चिकन को। और इसके बाद मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, ताकि जो है नमक चिकन के टेस्ट के अकॉर्डिंग हो जाए। और उसके बाद हाफ़ टी स्पून काली मिर्च powder, half teaspoon garam masala powder, one tablespoon soya sauce, half tablespoon red chilli sauce. अब इन सारे मसाले को मिक्स कर लेते हैं दो से तीन मिनट। अब यहाँ पे हम half teaspoon red chilli flakes add करेंगे और एक मिनट के लिए इसे मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे चिकन जो है बन करके अब रेडी है। अब हम इसे साइड कर देते हैं और बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो Dough को रेडी किए हुए हमें एक घंटा हो चुका है। हम इसे थोड़ा सा नीट कर लेंगे ताकि इसमें जो भी एयर हो वो निकल जाए। नीट करने के बाद इसे जो है हम चार पोर्शन में डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे हम maida डस्ट कर लेते हैं। उसके बाद Dough को हम यहाँ पे रखेंगे और इसके ऊपर भी maida थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे और इसे ना हम चार पोर्शन में डिवाइड करेंगे, क्योंकि हमें बन बनानी है तो हमें एक बराबर की बन तैयार करनी है। तो चार पोर्शन में इक्वली पार्ट में हम इसे डिवाइड कर देंगे और बन हम यहाँ पे रेडी कर लेते हैं इस तरीके से बना करके पेड़ा बड़ा बड़ा। तो जैसे एक बनाया है वैसे ही हमने सारे बना लिए हैं यहाँ पे। अब इसे कवर करके हम दस मिनट के लिए रख देते हैं। तो दस मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। अब हम यहाँ से इसको रिमूव करेंगे कवर को। और ये जो हमने बन बना करके रखा हुआ है, एक कप लेकर के इसमें हल्का सा डीप कर देंगे ताकि जो है निशान बस लगा देना है, ताकि वहाँ पे हम चिकन की फिलिंग कर सकें। तो इस तरीके से हमें सारे बन में जो है हल्का सा इसमें प्रेस कर देना है। इसके बाद यहाँ पे हम चिकन हमने जो रेडी करके रखा है उसकी फिलिंग करेंगे। अगर आपके पास माइक्रोवेव होगा तो आप उसमें भी बेक कर सकते हैं, उसमें थोड़ा कम टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ पे हम जो है गैस तंदूर पे बना रहे हैं इसलिए उसमें हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा बेक करने में। तो यहाँ पे देखिए चिकन की फिलिंग जो है हो चुकी है। अब इस तरीके से उठा करके हम साइड साइड से हल्का सा उठा देंगे बन को और उसके बाद इस पे हम चीज़ जो है ग्रेट करेंगे। ये chicken cheese bun है तो इसलिए जो है चीज़ ज़रूरी है, तो चीज़ जो है जितना ज़्यादा हम डालेंगे उतनी ही अच्छा ये यम्मी बन करके रेडी होगा। तो यहाँ पे हमने चीज़ को भी ग्रेट कर लिया है अच्छी तरीके से। तो अब ना हम इसे एक मोल्ड में डालेंगे। यहाँ पे मोल्ड को हमने ग्रीस कर लिया है oil से और एक एक करके बन को उठा करके हम मोल्ड में डाल देंगे।
और इसके बाद जो है हमने एक अंडे को बीट करके रखा हुआ है, तो ऊपर से यहाँ पे ब्रश से हम अंडा इस पर अप्लाई कर देंगे। तो हमें सारे बन पे जो है साइड साइड की लेयर पे बस अंडा अप्लाई करना है। ये रेसिपी आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही मस्त बन करके तैयार होगी, एकदम जो है मार्केट की तरह रेडी हो जाएगी, जैसे लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर में बनाया है। और इसके बाद यहाँ पे हमने जो है सफ़ेद तिल जो होता है ऊपर से इसको डाल दिया है। और अब अब चलते हैं इसको बेक करने के लिए। यहाँ पे बिल्कुल जो है चिकन बन रेडी, अब हमें इसे बेक करना है। तो हमने जो है जिस बर्तन में बेक करना है उसको पहले से ही प्री हीट के लिए रख दिया था। तो 10 मिनट हो चुके हैं इसको प्री हीट हुए। तो यहाँ पे अब हम बन को डाल देते हैं और शुरू के 5 मिनट हम इसे हाई फ्लेम पर रखेंगे। उसके बाद मीडियम टू लो फ्लेम पर रख करके इसे हम बेक होने देंगे तकरीबन 30 से 35 मिनट। तो मिलते हैं 30 से 35 मिनट बाद। तो 35 मिनट हो चुके हैं बेक करते हुए। तो यहाँ पे चिकन चीज़ बन रेडी है। अब हम इसे रिमूव कर लेते हैं यहाँ से। तो देखें बहुत ही ज़बरदस्त था, कितना अच्छा इसमें कलर आया है। अब हम आपको एक निकाल करके तोड़ करके दिखाते हैं कि कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए अब हम इसे जो है सर्व कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सा यम्मी चिकन चीज़ बन जो है बन करके रेडी है। इसे हमने जो है कैसे गैस तंदूर पे ही तैयार कर लिया है। तो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।